Hindustan Unilever limited के अंदर हर बार के जैसा इस बार भी हमें प्रॉफिट हुआ है दोस्तों। हमारे लेवल्स थे 2140, 2170, हमारा सपोर्ट था 1900 लेवल जो इसने ब्रेक नहीं किया है, और जो पहला सपोर्ट था 1970 वो भी ब्रेक नहीं किया है। डिटेल ही बता दिया था, अगर ये ब्रेक करेगा तो स्टॉक रिवर्सल जाएगा, वरना स्टॉक रिवर्सल नहीं जाएगा। आप इसके अंदर प्रॉफिट बुकिंग देख सकते हैं। आप देख सकते हैं हर बार के जैसा इस बार भी हमें एच यू एल के अंदर प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली। आज जो वीडियो अपलोड कर रहा हूँ एच यू एल के ऊपर, आज फ्रेश एंट्री बताने वाला हूँ और आपको कैंडल चार्ट एनालिसिस करते हुए लर्निंग भी देने वाला हूँ कि कैसे काम करे आर एस आई के ऊपर। हेलो एवरीवन, मैं हूँ मोहम्मद सोहेल, आपके सामने स्टॉक पे बात कर रहा हूँ Hindustan Unilever लिमिटेड। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करिए। दोस्तों हम लोग पहले से बात करते हुए, पहले भी हमारी इधर, इधर एंट्री हो चुकी, फिर इधर एग्जिट हो चुकी, फिर से इधर एंट्री हो चुकी, फिर से इधर एग्जिट हो चुकी, और अब देखिए अब एंट्री फिर से होने वाली है आप सभी की 2050 लेवल के पास, यानी 2050 के लेवल के पास। जैसे पिछली बार मैंने आप सभी को एंट्री लेवल बता दिया था, एवरेज स्ट्रैटेजी बता दिया था, अभी भी वही एवरेज स्ट्रैटेजी है, वही लेवल है दोस्तों। क्यों वही लेवल है? क्योंकि इसके अंदर ऑलरेडी ब्रेकआउट लेवल्स बार ही बार देखने को मिल रहा है, यानी स्टॉक सस्टेन नहीं कर रहा है, एक लेवल के पास स्टॉक सस्टेन नहीं कर रहा है जिधर हमें थर्टी रुपीज़ का प्रॉफिट बुकिंग या सेवेंटी रुपीज़ का profit booking within a week दे सके। इसके हिसाब से अगर हम लोग एच यू एल को देखेंगे तो इसके अंदर रिवर्सल रिकवरी स्टार्ट है दोस्तों। ऑलरेडी बॉटम ट्रेंड लाइन के बाद अप ट्रेंड लाइन नहीं टच कर रहा है, फिर रिवर्सल जाता हुआ प्राइस लेवल बढ़ा रहा है दोस्तों। आप देख सकते हैं 2040 के पास इधर प्राइस हमारा आर एस आई पे देखेंगे तो बिलो 40 है। अगर हम लोग वही लेवल इधर भी देखेंगे तो ये 40 के इक्वल है, यानी यहाँ से आगे बढ़ने लगा 2070 फाइनल लेवल देगा वीक मंथली के अंदर, वीकली के अंदर नहीं मंथली के अंदर, वीकली के अंदर two two four zero, two two four zero, two two seven zero, two two sorry दोस्तों टू टू सेवन जीरो मंथली के अंदर फाइनल देगा। उसके हिसाब से अगर देखेंगे तो स्टॉक इतना आगे नहीं बढ़ना चाहिए। क्यों आगे नहीं बढ़ना चाहिए? क्योंकि ऑलरेडी ये अप ट्रेंड रैली 2040 के पास से 2210 ये लेवल तक दे चुका है, यानी अब आगे बढ़ता हुआ प्रॉफिट बुकिंग देगा तो स्टॉक को रोकने वाला कोई भी नहीं रहेगा, इसीलिए स्टॉक इतना अप ट्रेंड रैली नहीं देगा। उसके हिसाब से स्टॉक में रिवर्सल रिकवरी होगी, रिवर्सल रिकवरी होगी तो 2050 पे आप एंट्री करिए। पहली बात स्टॉक को आप वॉच लिस्ट लगा लीजिए और आर एस आई पे अगर काम कर रहे हैं, अगर ये यहाँ से रिवर्सल भी जाता हुआ दिखा मिड रेंज ऑफ 60 टू 40, आप 50 लेवल के पास एग्जिट कर सकते हैं दोस्तों। उससे ज़्यादा रिवर्सल जाने लेगा 40 टू 60 मिड रेंज में ही ट्रेड करता हुआ 2050 लेवल आपको मंथली में देगा। फिर से मैं आप सभी को लेवल्स बता दूंगा वीडियो अपलोड करके दोस्तों। पहले तो आप एंट्री कर लीजिए, इसका सपोर्ट वही है दोस्तों 1940। इस बार सपोर्ट लेवल चेंज हुआ है। क्यों सपोर्ट लेवल चेंज हुआ है दोस्तों? क्योंकि इसके अंदर आरएसआई लेवल इधर भी चेंज हुआ है और आरएसआई लेवल कैंडल लेवल इधर भी चेंज हुआ है, इसीलिए हम लोगों को सपोर्ट 1940 का सपोर्ट बन रहा है दोस्तों। ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए for intraday live tips and stock market updates के लिए। आपको telegram channel का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। And thank you for your love and support and keep encouraging me दोस्तों। अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन पाने के लिए नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक कर दीजिए। 14 नवंबर 2020 सैटरडे Hindustan Unilever limited का क्लोजिंग है आफ्टर मुहूर्त ट्रेडिंग 2187.70 पैसा। ये जो मैं टारगेट्स निकाल रहा हूँ 17 नवंबर 2020 ट्यूसडे के लिए। ट्यूसडे के दिन आपको मेरे लेवल्स पे बाइंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले, सेलिंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले, आप मेरे targets and stop loss live market में लेके चल सकते हैं। अगर आपकी एंट्री हो रही है मेरे लेवल्स पे तो आप टारगेट्स एंड स्टॉप लॉस लगा के चलिए। स्टॉप लॉस हिट हो रहा है तो कितना कम नुकसान हो रहा है, टारगेट हिट हो रहा है तो कितना प्रॉफिट हो रहा है, आपको खुद पता चल जाएगा।